मैं आपके बीच में कुछ बेचने नहीं आया हूँ मैं सिर्फ आपको ये कहने आया हूँ मुझे गुजराती नहीं आती है मन्ने गुजराती नतिया औरते इतनी समझ में आती है कि ये कह रहा था कि मेरा कमर खड़ाव है तो पैर खड़ाव है तो मुझे बैठ कर बोलने की इजाज़त दीजिए देख भाई बैर खराब है तो चलेगा इमान खराब नहीं होने चाहिए अब आप लोग बस बता दीजिए मुझे नहीं कहना है इस इंसान का इमान खराब है क्या? तो तो दीवे बोल रही है कुछ डाउट है क्या? इमान खराब है क्या? तो हमारे पास एक ऐसी आवाज है जो सिर्फ गुजरात में ही नहीं पूरे देश में अन्याय के खिलाप लगने देशने है और इसी लिए ना रात को आसाम से पुलिस आई सिर्फ गुजरात की पुलिस आई लभ यू नहीं बोलती है आसाम की पुलिस भी आजकर इसको इलू इलू बोल रही है आदर निया प्रधान मंत्री जी की किड़पा रही जैसा के पपा का मुहबबत अगर इसी तरह से हम लोगों को मिलता रहा तो आसाम क्या साथ मुलकों की पुलिस डूनेगी भाई साहर क्या है ना कि दो तरह के लोग हैं एक वो लोग हैं जिनका इमान भुखाओ एक वो लोग हैं कि कोई ऐसा नोट छपा ही नहीं है कि हमारा इमान खरीद ले और आपने अभी देखा होगा कि जब पत्रकार नहीं खरीद पाते हैं तो चैनल ही खरीद लेते हैं